सश्चिकाल प्यारे विद्यार्थियों दस्मीज मात दे गणित विशे दे आज दे सेशन च आप सागदा स्वागत है पिछले सेशन असी अध्याय 14 अंकड़ा विज्यान दी धोहराई शुरू किती सी जिदे विच आपां माधमान मधिका ते बहुलक यतिन्नों केंदरी प् आप पता करंदियां विधियां सिखियां ते ओधी प्राक्टिस कीती ओधे नाल सम्भंधित क्वेस्चन्स कीते आज असी इस दोहराईन वग्गे बदान दे हुए बाकी रेंदे हुए कंसेप्स जड़े ओनाधा अभ्यास करांगे अगले संकल्प करन तो पहला जेड़े स संकल्प अपन काल केते सीगे इंदरी प्रभाविठी दे तेन माप म मद्धमान मद्धिका M. आटा ते बहूलक इन तिन्हाँ दा आपसी सम्बंध जड़ा उधिगाल करांगे इन्हा तिन्हां दे विच एक आपसी सम्बंध हुन है एक एक्वेस्टन हों धी है जड़े लि हुदर सौंधी है ओएक्वेशन की है ओएक्वेशन नों याद रखन वासते हैं सी किस तरह याद रखना है देखो यह तीन माँ आपने केंदरी प्रविट्ति दें आपा तीन नू केड़े दो अंका दे जोड दे रूप विच लिख सकते हैं असी लिख सकते हैं नों एक जमा दो हुद ए तीन जड़े माँ आपने एथे इन्ना चो एन्ना तिन्ना नंबरा दे नाल एक एक आणा है ओ एक किस तरह आणा है याद रखन वासते तुसी यह याद रख सकते हो कि यह तीन लिख्या है ते इन्ना चो केड़ा शब्द गया जिदे तेन अखर ने मद्धिका तो तीन दिन आल मद्धिका लगना है ते उसतो बाद एक दिनाल लगना है बहु लख ते दो दिनाल मद्धमान बस एक रिलेशन है एक संबंध है जिड़ा आसी हमिशा याद रखन है क्योंकि एस आनू शॉर्ट कोईशन दे वेचा सकता है यह दसो एन्ना तिना दापस वि जम्हाँ दो माद माल एन्हा तिनना चो सानु कोई भी दो मूल दित्ते हों ते आसी तीसरा पता कार सकते हैं बहुलक जेड़ा है बहुलक देना इक लिखे यह ते अपाँ इक नू नामी लिखिये तामी चल जन्दा है ते जेदे तो आपाँ बहुलक दा फॉर्मुला बना न सो जेकर सानु दित्ते हुए अंकड़ें वास्ते मद्धिका ते मदमान दित्ते हों ते आसी बहुलक जड़ा पता कार सकते हैं इस तरह दे शौट क्वेस्चन साड़ेकोल एक्जाम दे विचा जन्दे हैं वानमाक क्वेस्चन या MCQ टाइप आजन्दे हैं या इवन मैच क लगान दे दित्ता जांदा है मानलों कि आजन्दा जी पंजी तो 25 तक दा वर्ग चींद पता करो सानु पता अएगा वर्ग चिन किस तरह पता करना है ते उन्हों कार लांगे वरक चीन पताकरन वास्ते उपरली सीमा जमाहेटली सीमा बटा दो कर देयां साड़ेकोल दित् पूछले या जंदा है कि दसो इना दा वर्ग माप की है तो वर्ग माप की उन्दा है केतली सीमा टे उपडली सीमा दा अंतर इसे तरह हो सकता अंकड़ी दित्ते जान ते तो नूँ एक आजाए की दसो एदे विचो को लिए जटे न बता करना गहाई सतरी फिवक में मैं गया सहने हो इसाद़ कि पाइगा फिर यह कि हो आई गाई जएगा सितरह चोटे-चोटे questions, चोटे-चोटे concepts जड़े हैं, आपा नालनाल revise कर दे जाने हैं, उनसी अगला concept करांगे, उन एक होर संकल्प जड़ा आपा दोहराना है, उन है संचमी बारंबारता वांड सार्नी दा किसे वी चीजनू अलेक दे रूप पीच दर्साना जेडा, उस चीजनू होर clarity दिन दा, उन संचमी बारंबारता पता करनी आपा सेखली है, मदिका दे वेच, जेडी संचमी बारंबारता वांड सार्नी है, ए दो तनादी हो सकदी है, इक है गी है, कट देखराम दी संचमी बा बारंबारता, उन्हों सम्झयन वास्ते देखो एक एकग्जांपल लान्या, मानलो सानू कोईवी अंकड़े देतेने, वरगंत्राल सानू देतेने 0 तो 10, 10 तो V, V तो T, T तो 40, शम्झयन वास्ते आपा एनने कुई अंकड़े ला लान्या, इना दिया बारंबारतामा देति याने से साथ चे आठ ते नौ कि ए वड़गंत्राल ने एना दी बारंबारता है होना सी बना रहे हैं संचमी बारंबारता वांड सार ने इनना अंकड़यानों इंटर्प्रेट करन वास्ते जिन इनना बारे कुछ दस नौवे ते मैं देखो किस तरह कह सकते हैं एक ता मैं जिनने वी अंकड़े ने बाकी सारे दास्तों काटने ते दास एदे वीचे शामल नहीं हुंदा एता उनुपता है कि जो तो लगाता आरता दी गाल कर देयां ते दास दी गिंती अगले वरगंत्राल चुन दिये तो आज एड़े साथ ने जो भी बारंबारता साड़े को ल दास वाला जड़ा ओएदे चाह जाएगा तो एन्नु मैं इस तरह में लेख सकतीयां कि दास तों काट अंक प्रापत करन वाले विद्यार्थियां दी संख्या साथ है एक कोई मतलब बन गया फिर इत्थे की आ गया हुन वी तो काट उन जदे थे मैं वी तो काट लिखांग तो मैं छे ही लिखांगी नहीं क्योंकि जड़े आव लेने ना इवी ता वी तो काट ने ना जिस बच्चे दे अंक साथ जा आठ जा नौ आंदे ने तो मैं पुछा जी किन्ने बच्चेयां दे वी तो काट अंक आए ने जिन्ना दे साथ आयो वी ते आ थकड़ा करनगे न सचे कर लिया अंपार्मबारत अंनों कठा कर लिया उस्वागले जिर से वी तो काट ले एक थे किन्हे आणगे ती तो बच्चे जड़े है वीतो काट सी धा मतलब फिछली या बाराम भारताम ही ये जुडंग किया इथ यसी डोने जोड़ा से ये दी बार मभारता दे वी कि इससे दरां अगला स्टेप देखांगे चाली तो काट आजन गे उन्हों चाली तो काट किन्ने विद्यार थी ओगे इस सारे इस अब चाली तो थले ने तो टोटल किन्ने आगे आगे साथ एक कुल इक की आदे विच नौ जोड़े ते यागे को सो ए बना ली ऐपना संचवीं बारंबाता वांडश मार्म बराबर जाँ वाद पुर्ण तुसी देख के दस्थो मैंनो की जीरो दे बराबर जाँ वाद वाद किन्ने बच्चे यां दे नंबर जड़ी जीरो तो वाद हो सक दैं आज जिन्ने भी नंबर ने दास वी ती चाली इस सारे जीरो तो वाद ने इदा मतलब सारे ही बच्चे जड़े है एस वर्ग दे विच शामल हो जणगे इस सारे बच्चे किन्ने ने सा डेकुल टोटल इसा डेकुल ने ती तो ए पहले वाले दी संच में बारंबारता आ गई ती अगले वर्ग दे विच दास तो वाद ने तो अगली हेटली सीमा दे बराबर जा उस तो वाद वो किन्ने ने जिन्ना बच्चे आ दे दास तो वाद नंबर आए ने उन्ना दे विच शिया जीरो तो दास वाले ते नहीं शामल कर सकते ना क्योंकि ये सब दास तो काटन तो ए साथ जड़े है इनना तीयां चो कटा आदे आंगे ते साड़े को लाजनगे ते इसे तरह अगों वी तुमाद आणगे जे वी दे बराबर जा इस तुमाद वाले लवांगे ते ओदे वेच ए जड़ा पिछला साड़ा वरग इंतराला एदी बारंबारता शामल नहीं ह अपलब की हुणा जेडी बारंबारता एदे चो 6 नू खटा आद आंगे ते साड़े को लाजनगे सतारा फिर दे बराबर जा वद इन्ने रहागे युण एस सतारा चो ए वली आठवी काट जानगे ते साड़े को लाजनगे नोग दी संच्वी बारंबार्ता वांड सारनी बाण गई ए आगी काट परकार दी ए आगी वाद परकार दी को दो तरा निया संच्वी बारंबार्ता वांड सारनी आगी है एक काट परकार दी एक वाद परकार दी ओही डाटा दो में चीजां रिप्रिजेंट कर रही याने तो जदो इन्हानों असी अलेक दे रूप दे विच जदो इन्हादा चित्रन करना है असी की करना है कि एक से इकसिस अई एकसिस्ते व्हाइक्सिस लांने औन्हाद उन्हाद न्यूर्फि प्लॉडट करना हैं जदो इसी काट significant आप उपर्लेंसी मालें आट लेकर लानए से अगली सीम वी तो दी बार्मबारता orbits आडा ऑस्तू अगला पॉइंटे उपळली सीमा दी ते बार्मबार इक्की ते अगला उपली सीमा चाली ते बारमबारता दी इनना points नोजेण आसी graph दे लोकेट करके जॉइन करांगे ते साड़ एकोल संचमी बारंबारता वांड सारनी वक्कर आजाएगी जिसनों English विच ओगीव जा एक और शब्द पंजाबी दा तोरन इसनों तोरन किया जानता है ते ए जड़ा तोरन आएगा साड़ा एक काट परकार दा तोरन आएगा ठीक है इससे तरह जे वाद परकार दे तोरन बनाना है ते अपा हेठली सीमा जीरो ओधे सामने दी संचमी बारंबारता नाल ती फिर दास दे नाल तेई वी दे नाल स्तारा ते ती दे नाल नौ इस सारे पोइंट्स प्लोट कर देयांगे ते साड़िकोल एक होर तरह दा तोरन आजाएगा ज आलेखी चित्रंग दा भ्यास करन वासते असी एक्ससाइस 14.14 पहला प्रशन लेया है इस प्रशन देविच उन्हाने सानु वरगंत्राल दित्ते ने सौ तो एक्सो वी एक्सो वी तो चाली नाल बारंबारता दित्ती है और उन्हाने क्या काट तो काट परकार दा तोरन पहला ओधी काट परकार दी संच्वी बारंबारता जड़ी सानु वांड सार नी बनानी पहेगी काट परकार दी संच्वी बारंबारता पता करन वासते हुन काट कि देतों काट दा मतलब काट कि देतों बड़ी सीमा तो उपरली सीमा तो तो असी सबतो पहला लिखांगे ए फिर एकसो वी तो बाद एकसो चाली तो कट सारियां उपर लियां सी मामा जडियां ओला लणियां ते उन्ना तो कट लेख देना 180 तो कट ते 200 तो कट उन्न इन्ना दी अगए इन्ना दी संचमी बारम भारता जडिया उबना देनी है शंचमी बारम भारता यहां C F एक सो वी तो काट किन्यने अब्यसलि इस्थे बारा ही आने अगला एक सो चाली तो काट मतलब अच्यूदा दे विच अबारा जूड़ जाने साड़े कोल आ जाने है छब्बी फीर अठ जूड़ जाने है चौंती 6 जूड़ जाने है चाली यह दास जोड़ जाने है पंजा साड़े कोल एक टेबल आ गया और इस टेबल नूँ असी जो दो प्लॉट करना है ग्राफ पेपर दियो ते असी केड़े केड़े प्लॉट करने है जीड़े पॉइंट्स प्लॉट करने है वह पेथे लेकल लने हो जो एथे लिक्या उपर ली सीमा ओधे नाल एदी संचमी बारंबारता एक सो चाली ते चब्बी एक सो साथ ते चौनती एक सो असी ते चाली दो सो ते पंजाब पुन इन पॉइंट्स नू प्लॉट करन्दा फैदा की होना सानू इन पॉइंट्स नाल असी मद्धिकानों बहुत एजली लब सकते हैं बिना कैलकुलेशन्स कीते हैं जेड़ा उन अपर टेबल तेयार कीता है संच्वी, बारंबारता, वांडसार नीदा जेड़ा तों काट परकार दा उस दा अपां अलेख खिचांगे देखो एज पॉइंट्स अपां लोकेट करने हैं एकसो वी ते बारा, एकसो चाली ते छब्भी एकसो साथ ते चौनती, एकसो असी चाली, दोसो पंजा एकीने तों काट परकार उपर लियां सीमा वाले या नाल, ते नाल उना दी सच्छमी बारंबारता लई है उन अल्स सब तों पहला साथा पॉइंट गए एकसो वी बारा, एकसो वी की या सदे कुल आमदन दी उपरली सीमा एकसो वी है, उधे ते संच्मी बारंबारता बारा है एक्स एक्सिस जो ते आमदंदी सीमा लहिया है और इधा स्केल जड़ा है वो 20 लेया आपका इधा स्केल आपका 1 स्क्वेर जड़ा है उन्हों सी 10 लेया ते एथे आपका एक किंक बना आदा आँगे क्योंकि जड़ा सड़ा जीरो तो पहली एसी जड़ी पॉइंट लेया है ओधा डिफ्रेंस यह बाकी पॉइंट्स देना लो अलग गया है ज्यादा आगया है इसकरके यह थे किंक बना लन्या अग्गो जड़ा सड़ा स्केल आए वो 1 स्क्वेर नू असी 10 दे एक्कोल लेया ते 2 स्क्वेर दे विचे 20 आगे एक्सस, एक्स एक्सस हो गया Y एक्सस दे आपका स्केल जड़ा लेया है ओपा 1 स्क्वेर नू 5 लएया है, फिर ते 10 दो बाद फ़े 20 दे विच्वेर टो स्क्वेर आचैं तो वन स्क्वेर यूनित अपा लोकेट करांगे 120 वी दारा एक सोवी है ए सिर्द एधे बारा जेड़ा उस अडा पॉइंट आजना है तकरीबन एथे करके उस्तो बाद सेकिंड पॉइंट आ गया 140 ते 26 140 ते 26 जड़ा साड़े कोल आना है एथे 25 आना है और एए 6 आ गया फिर 160 ते 24 एए 160 एथे 35 ते तो थले थे आ गया 24 180 ते 40 एए 180 है एए 40 है लास्ट आ गया 200 ते पंजा एए 200 दे उत्ते एए पंजा आ गया उन्हेंनों अपा फ्री हैंड मलाना है सारे पॉइंट्स नूँ जदो एद्धा मलाया एए साड़े कोल तूं काट परकारदा तोरन बन गया एए पॉइंट्स आपा लोकेट किते सीगे जदो आपायना नूँ मिलाया ते साड़े कोल तूं काट परकारदा तोरन बन गया हुन एए देखो कि जड़ा तों काट परकारदा तोरन है ओ उपर नूँ जान दा हुन एस तोरन तो अपा मद्धिका किस तरह लब सकते हैं मद्धिका वास्ते पहला सानु ए पता होना चाहिए कि एन की है हुन एस प्रशन देविच सड़ा एन जेड़ा है ओ पंजा है ते एन बटा दो ओ जेड़ा सड़ा पच्ची हो गया हुन पच्ची एथे देखांगे आपां बारंबारता देविच पच्ची कित्थे आना है ए आजेगा 25 सा डेकोल एथे पच्ची दे सामने असी एन्नों एक्स्टेंड करके ए तोरं दे नाल मलाना है जिस पॉइंट देते ए तोरं नों मिलदा है उन्नों जद्वांसी थल्ले लाके जावांगे एन्नों ज़ाइन कर लिया इस तरह ते ए जड़ा पॉइंट आएगा ए साड़ी मद्धिक होएगी ए एक सो चाली तो थल्ले आया तकरीबन एक सो उन्ताली कह सकने आप पाने तो एदी मद्धिका जेड़ी है वो 139 है ठीके जी इस तरहां सी कट पर कट दे परकार्दा तोर तोरन अपने नाम तो उल्ट ओंद आ ए याद रखणा कि जटोंसी बोल रहे हैं न कट दे परकार्दा तोरन ते असल विच ओ उपर नुजानद आँ तो कट दे परकार्दा तोरन जेड़ा है ओ उपर नुजा रहे है क्यों कि शंचमी बारंबार्ता वाद रही है तो वद बतदे परकारदे तोरण वास्ते वी यूज करड़ेख सकते लिखों वद्दे परकारदा तोरण किद्दा मना वाँगे न अंकड़िया नूं वर्त के आपRO वाद परकारद तोरण बना हिए जद वाद जो सिवादधी गाल करदें अधे वद्धे नालनाल ब्राबर वी आंत है वाद कि दे तो उन्दा है हेठली सीमा तो हेठली सीमा वी जीनी जन्दि इस करके बराबर शब्द भी लिख देया तो सब्तों पहले कि दें तो बार्बर लिखांगे 100 तो वाद जां बराबर फिर 162 तो एकसो शाठ तो 1080 तो उने नावी संच्मी बारंबारता MA और सबतों पहला टोटल बारंबारता ज़िए ऊखिएंगा तोल किन्ने ने साधे कोल चब्भी ते आठ चौनती चाली ते दास पंजा सो सारे ही सो तो वाद जाओ दे बराबर ने वह आगे पंजा उन्हों जदो आसी एक्सोत वी तो वाद दी गाल करनी है तो ए वले दे विच शामल नहीं होने पंजामा चो बारानू कटा आता जाएग शाधे को लाजन गे अठती जो अगले कॉलम चो पहुंच गे अगले स्टेप ते पहुंच गे ते आप पिछली बारंबारता कट्रोदा कटा आए आगे चवी उन्चवी चो अगले स्टेप ते गए आठ गाट गे आगे 16 फिर 16 चो चे कटे ते आगे 10 देखवा जो बराब अबर आगी एदा मतलब साधी बारंबारता सी जेडी लेख रहे हैं वो सही है उन्चवी बारंबारता भी आगई ऐसी हे ठली सीमा भी लेख लेए जेड़े पॉइंट्स आपा प्लोट करने ने वह आगे सौ दिनाल पुंजाब 120 ते 38, 140 ते 94, 160 ते 16, 180 ते 10 यहाँ सी मामा एकसेस ते ते संचवी बारंबारता वाई एकसेस ते सकेल असी सेम लेल्ले x-axis दा scale जड़ा है वो अपा 1 square unit नू 10 लेया है एथे असी एक kink बना लांगे और y-axis दा scale जड़ा अपा 1 square unit नू 5 लेया पुन जड़े points जड़े प्लोट करने है वो है 100 ते 50 एथे 100 हो है एथे दा point जड़ा corresponding हो आएगा एथे 50 120 देना अलसी लाना है 78 वो साड़े कुल आएगा एथे 100 वी ते 78 फिर 140 देनाल चवी वी एथे करके आजएगा साड़े कुल चवी 160 ते 16 एगा point 180 ते 10 पुन फेरे ना नू फ्री है एंड मला लिए साड़े कुल तो वाद परकारदा तोरन आगया जड़ा तो वाद परकारदा तोरन है वो हमेशा उपरों थल्ले आमदा है फिर इस तोरन तो अगर मद्धी का पता करनी होवे उससे तरा साड़े कुल एन बाई टू पंजाब बटा दो पच्ची आजएगा संचमी बारं बारता दे विच पच्ची देखने आपां एथे पच्ची आंदा है एदे सामने एथे पच्ची आंदा है इन्हों अपां तोरन दे नाल मला लिए इस पॉइंट नूँ फिर इन्हों थल्ले लाजिए जिस पॉइंट ते जाके एसाड़ी एकस एकस नूँ कटेगी उथे साड़ा जो पॉइंट आंदा है उसाड़ा मद्धिका होएगी उन देखो एक सो चाली तो थल्ले तकरीबन एक सो उन्ताली दे करीब एसाड़े कुल आ रहे है जे करसी है नूँ मैथेमेटिकली भी करके देखांगे फॉर्मूला लगा के मद्धिका दा ते तोडिकुल आंसर जड़ा है वो आल्मोस्ट सेम आएगा मेभी बिल्कुल एग्जैक्टली सेम ना आए बट आल्मोस्ट सेम आएगा विद डिफ्रेंस ओफ थोड़ा बहुत एक दो पॉइंट्स दा हुण ए अपा अलागलाग तोरण बनाए सी एक तों काट परकार दा एक तों वाद परकार दा ते मद्धिका आसी फाइंड करन वास्ते सानू एन बटा दो दी लोड़ पई सी हुण एक होर तरीका है कि अपा तोरण बनाए के मद्धिका जड़ी है ओ लब सक देयां तोरण द्वारा मद्धिका लब बंदा दूसरा तरीका यह है कि असी एक कोई ग्राफ दे उत्ते दोनों तोरण तों वाद परकार ते तों काट परकार एक कोई अंकड़ेंआ मासते जित्ते हुए अंकड़या मास ते दोनों परकार दे तोरण एक ग्राफ ते बना लिए ते जित्ते ओ दोनों तोरण एक दूसरे नूं कटन गे उत्थे साधी मद्धिका साधी कोल आ जाएगी उन जिसरा आपा पिछले तोरण नूं प्लॉट किता सिगा उसे तरह पहले तों बद्ण परकार वला ते तों काट परकार वला पहले मैं तूं पकार वला कर रही हैं कर रहे मिए पौइंस ने मेरे 1 आंज मेरे यह जो दून ते 1510 वी ते 305 देन 140 ते चवी फिर 160 ते 16 एक्सो असी ते दास ए मेरा आया तो वद परकारदा तोरण क्योंकि ये देचापा हेट लियां सी मामा नू लिया इत्थो ता काणा है साड़ा फिर तो परकारदा तोरण ओ आजेगा एक्सो वी ते बारा एक्सो चाली ते छबी एक्सो साथ ते चौनती एक्सो असी ते चाली दो सो दिते पंजाब ए आ गया तों काट परकारदा तोरण ये नू फ्री आंट जो तो जोईन कीता ए दोनो तोरण जड़े है जिस पॉइंट जोटे मीट कर दे आ जोदो उस पॉइंट नू असी एक्स एक्सेजनाल जोईन करा आंगे ते साड़े कोल मद्धिका आ जाएगी कि देखो सेम ही पॉइंट आ रहे है जेड़ा साड़े तों काट परकार ते तों बाद परकार तों आया सी तकरीबन एक सो उन्ताली सो ए साड़ा दूसरा तरीका है मद्धिका लबंदा तोरंदे अधार ते देखो एदे विच एकस एक्स इस दूसरा उपर लिया ते हैट लियाँ सी मामा चारी या लहीं और अगम इसक्थ कुप नापर और एद्दर दा सड़ा स्केल जड़ा है ओ इक स्क्वेर यूनिट फाइव दे प्राबर है तो इस तरह सी कट दे प्रकार दा तोरं ते वद्ध प्रकार दा तोरं दोना नू जोईन करके रहुना दा इंटरसेक्टिंग पॉइंट है उस्तर ओधे नाला सी मद्धिका हासल कर अंकड़ा विज्ञान दे विच केंद्री प्रविट्टी दे माप मादमान बहु लगते मद्धिका उनानू पता करन दे फॉर्मुलास फिर उना दे आपस दे संबंध ते फिर संच्वी बारंबार ता वांडसार नी वक्कर इस सारियां चीजां आपा कर लिया ने एक्जा आप फॉर्मुलास लर्न करने जरूरी ने उससा ही चोटे-चोटे कंसेप्स जिसरा इसानू शॉर्ट क्वेश्चन्स चाह सकनी है किसे तानू क्या जावे कि पाग विचलन विदी दिन आलमादमान पता करन दा फॉर्मुला दसो यहां कोई फॉर्मुला देके यहां बहु और इजीली सॉल्व होनगे जदोसी किसे भी ध्याय दी दोराई कर देया ना ते उधी क्रिविजन वास्ते ना चैप्टर दे एंड दे उत्ते एक पेज दे ताड़े को सारंच यहां आसी की सिख्या लिख्या हुंदा उन्नों जरूर पढ़या करो लास्ट मोमेंट्स दे उत्तानों सारे फॉर्मूलाज रिवाईज किते जा सकते हैं जिसराओं तुसी देखो तड़ी किताब दे पेज नंबर तिनसो बाईते हैगा सारंच इस चैप्टर दा पहला पॉइंट लिख्या है वर्गी कृत अंकड़ेयां दा मद मान हेट लिखे यह नू सार पता किता जा सकता है देखो तिननों विदियां दे फॉर्मूले दित्तियों यह परताक विदी काल्पनिक माधमान विदी पागविचलन विदी इनना विच ए मानलेया जान्दा है कि हरे एक वर्ग दी बात बारता उस दे माध बिंदू पाव वर्ग चिन उपर धारतुन दिये एक दा मतलब है कि जड़े संकेत दित्ते हो यह सानू संकेत मतलब चिन जड़े अपना एल एफ नौट एफ टू एच इनना दा अपना सुबाविकार्थ रख देहां मतलब जो असी इना बारे पड़ेयाव है यह उनना दा मतलब एही है कुछ अलग नहीं है उस तो बाद अगल पॉल्स फॉर्म चाह सकता है तो तानू एफ पता होना चाहिए कि संच्वी बारंबारता किस तरां दिये अगो चौत्था पॉइंट है वर्गी कृत अंक्ड़ेयां दी मद्धिका हेट लिके सूतर द्वारा प्रापत किती जा सकती है मद्धिका दा सूतर दित्ता है पंज पॉइंट दे विच देखो एही लिख्या होया है कि वर्गी कृत अंक्ड़ेयां दी मद्धिका एना दे दोवां पर कारां दे तोर्ना दे काटवे बिंदूतों खितिज तूरे उपर खिचे लंब अते खितिज तूरे दे काटवे बिंदूते संगत मुलतों प्रापत हो जानता है खिते जितूरा मतलब एक्स एक्सेज जिन्हों सी होरिजॉंटल एक्सेज गया ठीक है ते अग्गों जड़ा पॉइंट लिख्या है वो तो आड़े वास्ते ए लिख्या हो देच कि बहु लगते मद्धिका पता करन लेई असी ज़रूर देखना है कि साड़े दोन्हों तुर्यां दोते जिड़ा पैमाना है वो एकको जया होवे तो तुसी ए पॉइंट्स जिड़े लेसन दे एंड दे दित्ते होया है इनन्हों पढ़ना ज़रूरी है हर चैप्टर दे एंड दोते ए पॉइंट्स चंगी तरह पढ़के अपनी कंसेप्ट क्लारिटी करया करो ताकि तो अन्हों शॉर्ट क्वेस्टन्स करंदे विच बहुत हेल्प मिल जान दी है तो मैक्सिमम प्राक्टिस करो ते मैक्सिमम स्कोर करो थैंक यू